नमस्कार दोस्तों टोकियो ओलंपिक से बहुत बड़ी खबर आ रही है मैं आपको बता दूँ कि भारत को गोल्ड मेडल मिला है दोस्तों जी हाँ नीरज चोपड़ा ने भारत को एथिलेटिक्स में पहला मेडल जिता दिया है ओलंपिक के इतिहास में आज तक कभी ऐसा नही चुका था चार ब्रॉंज मेडल आ चुके थे लेकिन गोल्ड नहीं आया था और नीरज चोपड़ा ने दोस्तों जैबलिन थ्रो में गोल्ड मेडल हासिल कर लिया है दोस्तों और उन्होंने अपने पहले ही थ्रो से ये जता दिया था कि वो गोल्ड मेडल के लिए ही उतरे हैं और उनका कोई मुकाबला नहीं कर सकता और जो भी साथी खिलाडी थे उनके वो तो ऐसे ठके हारे लग रहे थे लेकिन उन में से एक जैबलिन थ्रो के बागसा अब कह सकते हैं नीरा चोपडा अलग ही लग रहे थे और यहाँ पे बेश्ट बता दून का सेकेंड थ्रो जो था वो 87.58 मिटर वही थ्रो है जो गोल्ड मेडल उनको जिता गया तो बहुत ही यह एतिहासिक पल है दोस्तों आपको बता दूं कि अविनाव बिंदरा के वाद इन्विजिवल में यहाँ पे दूसरा गोल्ड भारत को मिल चुका है और एथलेटिक्स में पहला गोल्ड मिडल